नमस्कार दोस्तों, मैं Amol Kasar आपके साथ जुड़ चुका हूं CA Foundation Economics इस सब्जेक्ट की स्ट्रैटेजी लेके। दोस्तों I know कि जब हम प्रोफेशनल कोर्स में पढ़ाई शुरू कर देते हैं उस वक्त हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है गाइडेंस की। वो सब्जेक्ट में क्या चीज़ें हैं, एक्चुअली ट्वेल्थ तक तो सब ठीक था कि हमें subject wise chapter wise weightage मिलते थे, बट सवाल बच्चे पूछते हैं क्या सर प्रोफेशनल कोर्सेज में भी ऐसे होता है क्या? तो दोस्तों मैं आपको कह दूं कि प्रोफेशनल कोर्सेज में पिछले बहुत सारे अटेम्प्ट का एनालिसिस किया जाता है और आप लोगों को हम एक एस्टिमेशन लगा सकते हैं, हम ट्रेंड को फॉलो कर सकते हैं कि कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स को आ चुका है और हमने कैसे पढ़ना चाहिए। अब Economics हमारे लाइव सेशन भी हो रहे हैं, नासिक में कॉलेज रोड ब्रांच हमारा एडमिशन क्लोज हो चुका है, राइट, बैच वन के लिए। अशोकनगर में हमारा एडमिशन शुरू है, ऑनलाइन हमारा बैच चालू है, तो बहुत बच्चों ने रिस्पॉन्स दिया है अच्छा, और आपका जो है ट्रस्ट है दोस्तों। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप तक पहुंचाना, जैसे मैंने ट्वेल्थ के लिए आपको जो गाइडेंस दिया था बहुत बच्चों को बेनिफिट हुआ। अब CA Foundation के लिए कुछ ऐसे है क्या? देखो पढ़ाई तो पूरी दुनिया करती है दोस्तों, लेकिन पास होना है तो आपको एक सिस्टम फॉलो करना पड़ेगा, आपको एक प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा और एक सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ना पड़ेगा। देखो मैं कुछ बेसिक बातें आपके सामने लेके जुड़ चुका हूं। वैसे आप सबको पता है कि सर हमारे कोर्स में Economics ये सिक्सटी मार्क्स के लिए पूछा जाने वाला सब्जेक्ट है और बीसी के 40 मार्क्स के लिए पूछा जाने वाला सब्जेक्ट है। आपको यहाँ पे दिख रहा है मई 18, नवंबर 18, मई 19, नवंबर 19, ऐसे चार साल के आठ अटेम्प्ट का मैंने एनालिसिस किया हुआ है। और इस आठ अटेम्प्ट में मतलब आठ एग्जाम में कितने चैप्टर मतलब कौन से कौन से मार्क्स कितने मार्क्स के लिए पूछा गया, ये अंदाजा मैंने आपको दिया हुआ है। Let's see, Economics में बेटा करने कितने हैं, टोटल पांच ही चैप्टर करने हैं। उसमें से पहला चैप्टर तो बहुत ही आसान है, राइट। मेरे लाइव सेशन जब शुरू हो गए आपको समझ जाएगा। ऑफलाइन में मैंने कुछ लेक्चर्स लिए, बच्चों को किस एंगल से क्या अप्रोच रखना है, वो नॉर्मेटिव साइंस पॉजिटिव साइंस क्या, उस पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, यहां तक मैंने समझाया हुआ है। दोस्तों पहला चैप्टर अप्रोक्सीमेट 10 से 12 मार्क्स के अंदर घूमता है, मतलब पहला चैप्टर अगर आपने Economics का कर लिया तो आपके 10 मार्क्स श्योर। हर अटेम्प्ट का पिछले आठ एग्जाम का आप एनालिसिस देखिए, बहुत से बच्चे बोलते हैं अरे सर पहला चैप्टर तो क्या माइक्रो माइक्रो छोड़ देते हैं, इजी है। अरे बेटा नहीं, अगर तुमको 60 में से अगर 10 मार्क वहां से आ रहे हैं तो इस चैप्टर को इतना अच्छे से करना है कि सर दुनिया इधर की उधर हो जाए, हमें इस चैप्टर के सारे एमसीक्यूज आने चाहिए। अब जब मैं पढ़ाता हूं तो उधर आपके मॉड्यूल में करीब करीब 100 के अंदर ही एमसीक्यूज दिए हुए, विद इन 100 एमसीक्यूज, लेकिन इसी चैप्टर के मैंने 350 से ज्यादा एमसीक्यूज बच्चों से क्लास में करवा लिए हैं या करवाने वाला हूं ऑनलाइन वालों को जो लाइव मेरा बैच चल रहा है। तो इससे क्या होगा सर, जब हम एक चैप्टर पे 400 से ज्यादा एमसीक्यूज कर लेते हैं इंक्लूडिंग मॉड्यूल, तो अब उन 400 में से 10 तो आ ही जाएंगे सर कोई ना कोई, उतना तुम्हारा माइंडसेट डेवलप हो जाता है बेटा। दूसरा chapter theory of demand and supply, इससे रिलेटेड मैंने पहले ट्वेल्थ के चैप्टर बच्चों को बेसिक करवाया, जैसे उनका वो चैप्टर हो गया, अब देखिए नो डाउट फाउंडेशन में थोड़ा अपडेट हुआ है, लेकिन ये चैप्टर 16 मार्क्स, 12 मार्क्स, 15 मार्क्स, फिर कुछ अटेम्प्ट के लिए कम हो गया था weightage, and then again 16 and 19 recent attempt आप देखोगे तो ये अराउंड 15 से 16 मार्क्स के बीच में घूमने वाला चैप्टर है। तो मैं 15 मार्क्स के लिए ये इतना सिंपल चैप्टर है, इसके करीब करीब 550 से ज्यादा एमसीक्यूज में सॉल्व करवाता हूं। दोस्तों ध्यान दो कि फाउंडेशन डिफिकल्ट नहीं है, तुम्हारे मन में जो डर बैठ गया है ना, और मैं तो कहता हूं Economics ही ऐसा सब्जेक्ट है, मैंने मेरे गाइडेंस सेशन में भी कहा हुआ है कि Economics से, और ये नवंबर बैच का बच्चा और अभी जो जून में देने वाला है, दोनों बच्चों के लिए एप्लीकेबल है, और फिर आगे कभी भी कोई भी देख ले इस वीडियो को। दोस्तों Economics में अगर आप 70-80 स्कोर कर लेते हो तो आपका एग्रीगेट का टेंशन खत्म हो जाता है। हमें कितने मार्क्स चाहिए सर? 200 तो चाहिए ही अगर हमें पास होना है तो। कंडीशन है इंडिविजुअल सब्जेक्ट वाइज हम पास है, तो 200 मार्क्स के लिए बहुत बच्चों को 50-50 40 आ जाते हैं 190, बहुत बच्चों को 40 40 50 50 आ जाते हैं 180। ऐसा नहीं होना चाहिए सर। Economics एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपकी नैया को आगे ना पार करा जाएगा। I hope हम तो पढ़ी ऐसे रहे हमारे क्लास में कि 350 के प्लस हमने टारगेट रखा है सर, और क्यों ना रखे सर। कौन कहता है, बोलते ना कि आसमान में छेद नहीं होता, पत्थर तो तबीयत से उछाल के देखो, ऐसे वाली बात है, ठीक है ना मालिक। मेहनत करना हमारे हाथ में, टारगेट रखना हमारे हाथ में। मुद्दा समझा। दूसरा चैप्टर बहुत ही सिंपल है, पहले दो चैप्टर किए तो मैं 25 मार्क्स श्योर समझू मेरे, 20 से 25 मार्क्स। अब देखो थर्ड चैप्टर बहुत सारे बच्चों को डिफिकल्ट जाता है, मैं बिल्कुल भी आपको ये डिफिकल्ट नहीं जाने दूंगा, कुछ स्ट्रैटेजी वीडियो भी लेके आऊंगा। करीब करीब एक अटेम्प्ट को 19 मार्क्स के लिए आ गया, फिर दो अटेम्प्ट 5 और 8 मार्क्स, फिर 20 मार्क्स, फिर 13 13 7, और एक अटेम्प्ट में नसीब इतना अच्छा था एक ही मार्क्स का सवाल पूछा गया। अब सर क्या मजाक है, उस अटेम्प्ट में बाकी एमसीक्यू ज्यादा पूछे थे। अब ये जो भी अंदाजा है ना सर, अभी चलो ये सब साइड में रखो, मैं बोल दूं अप्रोक्सीमेट 10 मार्क पकड़ लो इसके, यस और नो, 10 मार्क्स तो पकड़ सकते, बाकी 19 आ गया तो अपना फायदा, ठीक है। लेकिन 7 से 10 मार्क के लिए चैप्टर कहीं पे भी नहीं गया। Same meaning and types of market, ये 12 में अगेन आपका चैप्टर हुआ करता था दोस्तों, 13, 23, 16, 16, तो ये वाला चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कोई भी अटेम्प्ट में इसको इंस्टीट्यूट ने इग्नोर नहीं किया, 12 से 15 मार्क्स के अंदर चलते आ रहा है, देख लीजिए 15 मार्क्स, 17 मार्क्स, 12 मार्क्स, तो इंपॉर्टेंट चैप्टर है। कुछ भी एमसीक्यू 350 400 एमसीक्यू मैं खुद सॉल्व कराने वाला हूं। और सबसे छोटा चैप्टर है बिजनेस साइकिल, जो आपको दिखेगा करीब 7 से 8 या 10 मार्क के लिए। तो दोस्तों पहले तो आपको लगता है कि कोई चैप्टर स्किप कर दो, ऐसे करो मत, क्योंकि इंस्टीट्यूट हर एक चैप्टर को इक्वल वेटेज पे लेके जा रही है।
बराबर है कि नहीं? तो पांच ही चैप्टर कर रहे हैं जो आपको 60 मार्क्स देके जाएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट तो है बीसी के। बहुत सारे बच्चे बीसी को, को ऐसे इग्नोर करते हैं जैसे कि आपका वो सब्जेक्ट है ही नहीं, लेकिन दोस्तों 40 मार्क्स उस सब्जेक्ट से आने वाले, आपको उस पार्ट से आने वाले। पहला चैप्टर अराउंड 7 से 10 मार्क्स, दूसरा चैप्टर 4 से 7-8 मार्क्स के करीब आ रहा है। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन तीसरा chapter again 7 to 8 marks, ninth chapter again 4 to 5 marks, tenth chapter again 4 to 5 marks और इलेवन चैप्टर आपका देखो 10 मार्क्स तक, 10 14 8 7 ऐसा वेटेज जा रहा है। तो इलेवन जो कॉमन बिजनेस टर्मिनोलॉजी से बहुत अच्छे से करना है। अब बीसी के एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे आपको कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग से ज्यादा रिपीटेटिवली उसे पढ़ना पड़ेगा, तो वो दिमाग में ना याद रहेगा और आप एग्जाम में लिख पाओगे। बराबर है नहीं कि सीईओ कौन है, इसका हेड ऑफिस कहां पे है, तो आपको ये सब्जेक्ट का स्ट्रैटेजी भी वैसे रखना होगा। एक पार्ट 60 मार्क का जो Economics, बिजनेस Economics, इसमें भी माइक्रो पे ज्यादा फोकस किया गया है, वहां पे कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग ज्यादा है सर, है ना, कि due to change in income, ठीक है, पॉजिटिव चेंज इन इनकम, अगर इनकम बढ़ता है तो आपका डिमांड क्या होगा, एक्सपांड होगा कि इंक्रीज होगा, या कॉन्ट्रास्ट होगा या डिक्रीज होगा। बहुत बच्चे बोलते हैं अरे सर बढ़ रहा है तो डिमांड, नहीं बेटा इनकम बढ़ रहा है तो पॉजिटिव रिलेशनशिप है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि इनकम बढ़ने के बाद जब डिमांड बढ़ता है तो उसे इंक्रीज कहते हैं, एक्सपांशन नहीं कहते हैं। ये शायद जिन्होंने बारहवीं का कंसेप्ट अच्छे से किया होगा उन्हें समझा होगा और बाद में मैं बताऊंगा भी कि क्या मैं कहना चाहता था। It is called conceptual understanding जो Economics में है, जबकि बीसीके में आपको प्रॉपर से पढ़ना है। एक बार आपने पढ़ लिया आपका विषय सॉर्ट सॉर्टेड है मालिक। दोस्तों दो बातें बताऊंगा, अपना जो एप्लीकेशन है Amol Kasar AKCA, please download कर लीजिए। कुछ बेसिक के लेक्चर मैंने CA Foundation इकोनॉमिक बेसिक के लेक्चर मैंने दिए हुए हैं, आपको ये पीडीएफ एप्लीकेशन पे भी मिलेगा और अपने Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिए। बहुत ही जल्द वहां पे फाउंडेशन CSEET से रिलेटेड कुछ Important Lectures आने वाले हैं, तो वहां पे भी आपको फायदा होगा। सो चैनल से जुड़े रहिए और भी अपडेट में लाता रहूंगा। I hope आपको ये वीडियो समझा होगा। टोटल 11 चैप्टर आपको करने हैं Economics प्लस बीसी के मिला के, और दोस्तों 100 मार्क्स का पेपर आपका डन हो जाएगा। यहाँ पे वेटेज आप देखो, अंदाजा लगाओ, हर एक चैप्टर इंपॉर्टेंट है, हर एक चैप्टर को पढ़ना है, बट पढ़ने का तरीका कैसे हम स्मार्ट तरीके से पढ़ के अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, हमारे लाइव सेशन में चल रहा है। तो अगर आपको बैच ज्वाइन करना है डेफिनेटली हमारी टीम से कनेक्ट कर सकते हो, नंबर नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसे व्हाट्सअप कर सकते हो या कॉल भी कर सकते हो 12 से लेकर 4 बजे तक। चलो thank you so much, यहीं पे मैं रुकता हूँ, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।